गुरु जी दा सहयोग किता जाएगा ओदों ही संसार समाज दी तरक्की भी होएगी गुरु जी एसे नुते सेवा केंदने वेच दुनिया सेव कमाई है ता दरगाह बैसन पाई है जे सहयोग करोगे सचे दिलों ता रभी दार दे उते रभी दरगा दे अंदर परवान हो जाओगे एनी महानता है सहयोग करन दी सेवा करन दी सेवा करतो है नहीं कामी तिसको होत प्रापत स्वामी जीडा निश्काम पावना दे नाल किसे दा सहयोग करदा है वो स्वामी दे अंदर मिलके स्वामी वर्ग ही होजन्द है वो स्वामी वर्गा ही होजन्द है इसलिए रिष्टियां दी जो महानता है एदा नौवा पॉइंट ए है कि मंजल ते पॉंचन दे अंदर ए सहयोग कर देने सहयोग कर सक देने सहयोग दे सक देने ए रिष्टियां दी महानता है ए एने महानने ता महानने जैसे ये काम कर देया ते रिष्टियां दी महांता दा जो दस्वां पॉइंट है जो मैं आपने अलसांजा कर रहे हैं ओ है कि ये सोख और दुख दे साथी ने सोख और दुख दे साथी ने ता महानने रिष्टे ते जे सोख विच भी साथी ने दुख विच्वी साथी ने ता फिर महंता था ना वी फिर रिश्टा का दा फिर यारी दोष्टी सज्जन मित्रता का थी फिरते कुछ Big나ride नी फिरते बेगानियान दी तरा जेत उस्यि खुशी विच्वी कर ले ओ दुख विच भी कल ले ओ चार चुफिरे लोग ने एदा मतलो तुहड़ा आपना कोई भी नहीं है जो आपना है ओ ता तुहड़ा सहयुक करेगा तुहादे सुख दुख दा साती हुवेगा सुख दे अंदर भी तुहड़ा सात दवेगा ए रिष्टियां दी महनता है और सानु एक दूजे दा सुख और दुख दा साथ जड़े देना चाहिए दे जे सुख है उदा साथ देओ उदी खुशी दे अंदर शामल हो ते जे कि ते दुख है ता दुख दे अंदर साथ देओ उदी दुख दे अंदर शामल हो उदा दुख कटेगा उदी खुशी वदेगी रिष्टियां दी महानता है कि ये सोख और दुख दे साथी ने इसलिए असी इना रिष्टियानों महान बनानंदा यतन करिये जो कि एसी नेगेटीव बोल बोल के कि आज कोई किसे दानी रहा जैसी सुर्थ होईगी जैसे अंदर विचार पैदा हुनगी वैसे ही यो विचार बंदे चले जानगे रिष्टेदारां लेवी सजना मितना लेवी संसार वास्ते वी नेगेटिव सोचोगे नेगेटिविटी पैदा हो जाएगी ते जे पॉजिटिव सोचोगे ता पॉजिटिविटी पैदा हुएगी सकारात्मक्ता पैदा हुएगी इ इसलिए रिष्टियां दी महानता बारे सूचना है कि रिष्टियां दी महानता की है साधे सुखधुल दुख दे साथी ने जदो असी होर वेख्देया तहा साधी हो whilst 11 पॉइंट रिष्टियां दी महानता वास्ते कि वो साधी पहचान ने असी उनना दी पहचाना साड़ी ओ पहचान बन देने कि मैंने मन लो तुसी मैंनों नहीं जान दे मेरे पिता जी नहीं जान देओ मेरे पिता जी दे तुसी यार दोस्त सी उनना दे नाल तुसी रहे और जदो मैं तुहन दसना कि मैं सरदार तरलोक सिंधा पुत्तर हां ते तुसी बड़े खुश हुन देओ क्या बात ओतना साड़ी फ्रेंड सन ओतना साड़ी यार दोस सन बड़े चंगे साथी सन ता मेरी पहचान बणी न ता रिष्टेया नातिया दी महान ता ए है कि साड़ी ओ पहचान असी उनना दी पहचान बन देया ते पहचान चंगी होने चाहिए दिये जिड़ा इंसान चंगा और महान होए पहचान ओदेकर की बन दी है जिसने ऐस दुनिया दे अंदर चंगे काम कीते होनगे कोई तरक्की कीती होईगी जिनने अपनी पहचान बनाई होएगी ओ ही साड़ी भी पहचान बन पाएगा ते जैहोजी किसे दी पहचान होएगी वैसी ही अगली पहचान बनेगी इसलिए रिष्टिया नातियां दी ये महानता है कि ओ साड़ी पहचान बन देने असी अपने रिष्टेया नातिया दी पहचान बन दे हाँ असी अना चीजानो समझी है और असी अपने रिष्टेया दे रहा दिया सजना मितना यारा दो उसता दी पहचान बने है ओ साड़ी पहचान बनन और तो हड़ा नाम लेके ही किसी दा कम हो सके मैं दिल्ली जावा ते दिल्ली जाके मैं कोई काम हुए कि ते मैं रात रहना हुए जांकि ते आना जाना हुए ते मैं कावा कि पाई की जिंदर संग जी जो बूली चुछ रागी संग ने वो मेरे मित्र ने तेना दा नाम लेने एक एंड यारो तेरे मितर ने फिर टैकसी क्यों लब दा फिर ने आम ए तेनुचन्डी गढ तक कार ते छट क्या ना तुसी पाई सब साडेवल चलो ऐसी पहचान ताएं मित्रत है एदिय पहें महांता है मित्रत दिये रिष्टियां दी महांता है जे ऐसा नहीं तब फिर कादे रिष्टे कादे ना दे इसलिए असी रिष्टियां दी महांता नू पहचानन दा यतन करिये आप समझिये, अपने बच्चियानों समझाइए, अडोसिया परोसियानों समझाइए, समाध तक एन चीजानों पहचान दा यतन करिये कि पलेओ, ए रिष्टे बहुत महानने, एन आदे विचो बहुत कुछ निकल सकता है, पनंत महान वडिगा पॉसीबिल्टीज ने इन आद है स्दा माणके अर्श्यां देक इस एक क tidak आ एक जो अंदरों और बारों एक जो कथनी और करणी दा पूरी है और जिदे तू साण विश्वास हुन्दा है कि जी मैं काम कहांगा तो मेरा काम जरूर करेगा मेरा सहयोग जरूर करेगा मान हुन्दा न कहीं आते असी कह दिने हैं कि परदा आंजी उनना तियार मान है परदा आंजी नूमें जो कमांगा मोडन ने लगे पाई पर होले होले लोग इना चीजाने गवा चुके ने और इना चीजाने संभालंड़न दायतन नहीं कर रहे जे इस पास से त्यान दिता जाए ताँ वास्ता उदे अंदर एक नमे और काम्याब समाज दी सिर्जना कीती जा सकती है गुर्देव दी पावन बानी नो ज़ोसी पड़ दे हैं न ताँ गुरु पाथशा जी कहने न पूत काहे चगरत हो संग बाप जिनके जणें बडीरे तुम हो तिन सें चगरत पाप माँ पे ओदे नाल चगडा करना पाप ऐसे जना क्यों चगड़ दे रिष्टे दी महान तानू समझ ताँ साड़ा मान ने हुन आओ मैं थोड़े जे दो चार रिष्टियां दी आप ते नाल गाल करां फिर असी कुछ सवाल जवाब जे हुए ताँ उसी करन दी ट्राई करांगे सब तो पहला असी देख देयां कि पती और पतनी ने ताए बड़ा प्यारा रिष्टा है पर रिष्टे दी महान ता है रिष्टा महान ता है जे सी इनू ठीक टांग दे नाल निभान देयां ते जे उनू ठीक टांग दे नाल नहीं निभाया जान दा ता इट मींस सी उस महान तानू नहीं समझेया जो कुछ उस रिष्टे दे विच्चो सुख अनन्द पैदा हो सकदा सी ओदे तोसी वांजे रह जा मंगे हुझजे सी गुर्बानी दे बेस्ते विचारिये ताग गुरु पात्षा जी कहेंदे ने तान पिर एहे ना आख्यें बेहन एकठे होए एक जोद दोई मूरती तान पिर कहीं है सोए इस रिष्टे दी महांता एह है कि वेखन दो होन शरीर दो होन पर जोद एक होए जोद दा मतलब विचार तारा विचारा दी सांज विचार तारा एक होए सोच एक होए शरीर दो होन सोच एक होए जे पती पतनी दी सोच एक है ताए रिष्टा महान है फिर एदे विच्छो बहुत वड़ा सोख और अनन्द पैदा हुईगा फिर कार स्वर्ग बन जाएगा ते जे दी महांता नो ना समझा जाए ता फिर एदे वरगा नरक भी कोई ने मैं पहला में बेंती किती सी न कि इंडिया दे अंदर पती और पत्नी वास्ते दो शबद वरते गए कि पत्नी नो बंदा देवी समझे ते पत्नी पती नो परमेश्चर समझे एदे पिछे एक बड़ी बड़ी विचारतारा काम कर दिये कि पती जड़ा है परमेश्चर बनके रहे परमेश्चर वरगा हो के जीवे और चड़ी है देवी बरगी देवी बन के जीवे ओ नू देवी समझे देवी जिनना सतकार ओ दर आप जिनना सतकार करे जे कारदे अंदर एक नू देवी दिस रही है दूजे नू परमेशर दिस रहा है ताओ कार स्वर्ग हो जाएगा जित्थे देवी और परमेशर रिंदे ते जिते चडेल और पूतने देशते होंगे ओ थे की बनेगा कारनर्क बन जाएगा न ता ये रिष्टे दी महानता है इस महानता नो समझन दी ट्राई करिए हुन जिमें पती जिड़ी है पती पतनी जिड़ी है चाईदा है क्यों पती दा बन दा आदर्मान और सतकार करे जिवे रिसोई दी साम समाले जडियां हाउस वाइफ ने ओए चीजां दवल ते आन देंदा यतन करन और पती दी गलनू ते आन दे नाल सुने ठ्रम में दे नाल पहला ते आन दे नाल सुने ओधी प्रोब्लम्स नो समझे और प्रोब्लम्स नो समझे फिर ओदा ठ्रम में दे नाल उत्तर देंदा यतन करे उन्नु सही सला दवे और जे कर प्रोफेशन है कोई पती दा उदी अंदर उन्नु सकारात्मक होंसला दवे बाई चांस जे कि ते छोटा मुटा को काटा प्याया है तब पतनी ए लफज वरते कि कोई गाल नहीं जिंदगी विच उतार चड़ा ओंदे रेंदेने थोड़ी मेनत करोगे ते सारा कुछ सौल हो जाएगा शब्दाव लिए ना ता कारदे अंदर महौल सुखामा हो जाएगा डाक्टर सरूप सिंग मरवाह ने बड़ा सुंदर लिखिया है ओ कहनदा है पती जदों बाहरों ओंदे ता पतनी दा वरतावा दो तरह ना हुंदे एक ते है अनजान पतनी जिननों समझ नहीं है ओदे वास्ते बेसमधी वाला शबद उनने बरतया है ओ कहनदा है पती कार आंदा है ते आंदे आं सार पतनी ने में कप्डे जड़े ने मेली पाएने वाल ओदे खिलरेने अख़्ा हो दिनने पामा चड़िगाने ते ओंद्यां सार कैदनी आज फिर तूं लेट हैं मुंड़े दा हाथ टोके दे विचा गया उद्यूंगली वड़ी गी ए कटा कपड़े खा गया बच्चें दी फीस परनी दो दी पैसे मंगन वास्ते ऐसी तैनूं बार एकुमना फिर्दा है ये सारा मूड गरबर हो गया ना ओ पहला ही थक्या तुट्या पतने कि थों बेज दी करा के किस तांग दे नाला है ते कारवाली दा एव तीरा उस बंदे नो होर दुखी कर दवेगा दूजी जो स्यानी पतनी है जदो पती बाहरों आएगा तो वेख दिये कि जे पती दा कुछे आएगे किया पानी पीो और अज मैनों ठक्के लगदे हो क्योंकि तुसी मेनत बहुत कर दे हो कि निया तुसी अपनी जिम्मेवारिyas ने भंदे हो लिए में तौह डवासते चा बना के लिए और तो अडवासते आज मैं इना सुनदर खाना मना बनाए है खाओ गए याद कर और दुबारा तुसी उद्वास्ते आडर दे होगे अचादा कप यू उचाप इन लगदा है तिनाल केंदी मेरा जीत नहीं करदा केंदे लेकिन थोड़ी आ प्रॉब्लम सी चलो कोई नहीं एनुवसी सॉल्व कर लो मंगे ता उदिनल पती दा होंसला वदेगा रिश्टिया दिमानता ताई है ना हुन 24 साठी है एसे तरह हुन देड़ा पती है मन लो जे कोई और हाउस वाइफ है ता पती दा फर्ज बंदा है पी जो करी लुकाम काजने उनना में थोड़ा सहुक कर दवे उनना देविच जेड़ा थोड़ा सहुक करना है अपनी चाप इती ते जे चुक्के पांडार सोई तक रख होंदे अगलासी ते देविच्च पत्नी दा गुलाम नि बन सक्या जोरू दा गुलाम नि बन चलिया दे रात नो अपना विस्तर आव चालें दै स्वेरे उठ क्यों कंबल ते कर दिन दै ता एदे नल ओपत्नी दा गुलाम नि बन चलिया उन्हों सहोग मिलेगा रिष्टे दी महंता था है कि यो थोड़ा सहोग करे पत्नी निया जिडिया योग लोडाने उन्हों पूरा करन दा यतन करे और जो कारदे अंदर कोई काम करना है ता उदे विच पत्नी दी सला जरूर लेंदा यतन करे ये थुडियां मुटियां मुटियां जीयां गल्लाने एसे तरह हुन पत्नी दे नाल भी विहार दो तरह दा हुईगा दो तरह दे लोग हुणगे ना वर्डिंग दिडी है कार ओंदे असार पत्नी नू बोलना शुरू करता कि तू सुफाई नी कर दी तू नुकम्मी है समान खिल रहा हुए है कि कुछ कीता पैते नुवकल ही नी ते नुमोत नहीं एक ते बंदा ऐसा हुईगा दूजा बंदा आएगा बेशक सफाई आदिक नहीं तो ठ्रम्मे देनाल बड़े प्यार देनाल बोलेगा कि तू बहुत कारणों संबाल दी हैं बच्चेयां नु संबाल दी हैं कि नी मेहनत कर दी हैं तू स्वेरे मैनों त्यार करके पेज दी हैं टिपन त्यार करना दूजा तीजा कोई प्रोब्लम ता नहीं जिड़ा आज आसमान वगरा खिल रहा हुए है ता हो सकता है ओदी कोई प्रोब्लम हुए ओटू हनों दसे ता कहन तो पाव इना रिष्टियां दी महनता ता है जे असी ऐश टांग देनाल वर्तन दा यतन कर देयां फिर ए रिष्टे महन ने फिर ए रिष्टे दे अंदर स्वर्ग है फिर इस रिष्टे विच खुश्यान है ते जे कर असी दी महनता नो समझन तो बिना वर्त देयां ता फिर साधा कारपरवार नर्क बन सकता है इस सितना असी देख देयां पैन और प्राने जेड़े पैन प्राने जदो बच्पन दे विच ने ता उन्हा दी रिष्टियां दी महनता ता है कि माँबाप जेड़े ने थोड़ा दे सहोग करन कि वो अपने गाँ चीजां एक दूजे दिना लखड़ोने शेर करन बच्यानों शेर करना स्खाओ क्योंकि आज निकिया निकिया चीजां शेर करनगे टौफी शेर करनगे खलोना शेर करनगे ता ही वड़े हो कि एक दूजे दा सहोग करना सिखनगे ते जे माँबाप पहले इसकादन बेटा खड़ोना ली किसे नो देई दा अपने ना चीज ना किसे नो आप खेल ले कर अंदर बैके खेल ले ता एदा मतलब वो शेर करना नहीं सिखेगा सहोग करना नहीं सिखेगा अगे जाके वो स्वार्त ही हो जाएगा वो किसे दा सहोग नहीं करेगा ते जे ओ किसे दा सहोग नहीं करेगा ते ओदा कौन करेगा इसलिए रिष्टियां दी महनता था है पैन पराने वो एक दूजे दिनाल समान शेर करन बच्चे पढ़ रहने तैना रिष्टियां दी महनता ए है कि पढ़ाई दे अंदर एक दूजे दा सहो करन कई वार एक बच्चा कमजोर हुंदा है एक बच्चा बड़ा हुश्यार हुंदा है ता हुश्यार बच्चे दाए फर्ज बन दाए कि वो कमजोर पैन परादा मजाक न उड़ाए ओदे अंदर नेगिटिविटी पैदा ना करे पि तू डंगरी रहमेंगा एहो जे लफज ना बोले सगों अपना होमवर्क पूरा करके बड़े प्यार दे नाल अपने छोटे पैन परादा नो या वटे नो कवे कि लिया मैं तेरा होमवर्क करन दे अंदर सहो करना यार तू ते बड़ा हुश्यार है जे थोड़ी जी हिम्मत मारें ता तू ता सब तो अग्गे जा सकता है ओदा सहोग करे इस तो लावा सकारात्मक सोच दवे पैन परावांदी रिष्टे दी महानता ता है कि पॉजिटिविटी दवे नेगिटिव शबद एक भी ना बोले क्योंकि नेगिटिव शबद किसे वास्ते बोलना इस दुनिया दा सब तो वड़ा पाप है अपराद है इस तो लगधा अपराद कोई नहीं कि वे मन लो मैं हर्मोनियम सिखना चानना और मैं पाई साब को जावा की हर्मोनियम ते मैंने कहे दिन पाई जी तो अड़ी आवाज ने ठीक तोसे हर्मोनियम ने सिख सकते इसलिए तोसी रहन दोय चीज हुन इन्हादी एनी गालनु जे मैं मनलवा क्योंकि उस्ताद ने वास्टर ने ते मैं तो फिर हर्मोनियम सिखा गाई ना सिख इनी पावाँगे क्योंकि इड़े वडे उस्ताद ने कहाई जिता कि तू नहीं सिख सकता तेरी अवाज ठीक नहीं तहां मेरा नास वाज गया ना हाला कि जिड़े वड़े संगीत कारण है ओ एगाल कहन देने कि जिड़े दिवार ते अंदर भी जबान हुए ते दिवार नो भी गाने ते लाया जा सकता है जिड़ा एक काम कर सकता है दूजा भी कर सकता है हुन मैं किसे कुल रावा पाई सब में हर्मोनियूम ते वो कवे पी आ रहे थे तू बहुत चंगा सोचया है क्या बात हर्मोनियूम जे तू सिखेंगा संगीत एक बहुत वड़ी कला है संगीत आज कल मतलब अपने अपने अंदर थेरेपी